दोस्तों, प्रेगनेंसी में पेट के निचले हिस्से में दर्द हो तो क्या करना चाहिए?
तो हेलो फ्रेंड्स।
मैं हूं प्रिया, स्वागत करती हूं आपके अपने channel pregnancy tips with Priya में। दोस्तों, वीडियो स्टार्ट करते हैं। प्रेगनेंसी में पेट के निचले हिस्से में दर्द होना एक नॉर्मल सी बात है और इसके कई सारे रीजंस भी हो सकते हैं। अगर आपको निचले हिस्से में दर्द हो रहा है तो आप कुछ तरीके अपना सकती हैं। ऐसे में आपको पानी ज़्यादा से ज़्यादा पीना चाहिए, रोज़ाना हल्की कसरत और वॉक करनी चाहिए। इससे पेल्विक एरिया में खून का प्रवाह बढ़ेगा और दर्द से छुटकारा मिलेगा। नेक्स्ट, आपको हर्बल चाय जैसे कैमोमाइल टी या इलायची टी या फिर दालचीनी टी आदि का सेवन करने से भी दर्द में राहत मिलती है। दर्द होने पर आपको आराम करना चाहिए। थोड़ी देर आराम करने से दर्द ठीक भी हो जाता है। कब्ज़ के कारण भी कई बार पेट के निचले हिस्से में दर्द होता है। इससे छुटकारा पाने के लिए आप फाइबर रिच फूड जैसे ताज़ी सब्जियां और ताज़े फलों का सेवन करें तो ये आपके लिए बेटर होगा। आप अपनी डाइट में साबुत अनाज, खीरा, बीन्स, टमाटर और हरी सब्जियां आदि बढ़ा सकती हैं। दोस्तों, एक चीज़ का आपको ध्यान रखना है, साबुत अनाज अगर आप खा रही हैं तो उसको हल्का सा बॉईल कर लीजिए और इसके बाद में पका हुआ वो अनाज जो होता है उसमें आप सैलड मिलाकर खाइए, वो बहुत टेस्टी भी लगता है और आपकी प्रेगनेंसी के लिए हेल्थी भी रहेगा। नेक्स्ट चीज़ है, प्रेगनेंसी के दौरान चाय, कॉफ़ी, कोल्ड ड्रिंक्स वगैरह का सेवन आप अगर कर रही हैं तो उसको बंद कर दीजिए, क्योंकि ये आपके और आपके बच्चे के लिए बिल्कुल सही नहीं है। दोस्तों, पेट के निचले हिस्से में आप किसी ऑयल से हल्के हाथों से वहाँ पर मालिश भी कर सकती हैं, या फिर आप हीटिंग पैड या नमक की पोटली बनाकर दर्द वाली जगह पर सिकाई कर सकती हैं। दोस्तों, एक चीज़ का आपको बेहद ख्याल रखना है, अगर यहाँ पर दर्द आठवें से नौवें महीने में हो रहा है तो तुरंत आप डॉक्टर से कंसल्ट करिए। ऐसे में आपको घर पर रुककर और घरेलू तरीके अपनाने की ज़रूरत नहीं है, क्योंकि इस महीने में आपकी डिलीवरी भी हो सकती है। और दोस्तों, मेरी बताई हुई टिप्स और मेरे वीडियोस आपको कैसे लग रहे हैं मुझे कमेंट करके ज़रूर बताइए। वीडियो अच्छा लगा करे तो वीडियो को लाइक करना मत भूला करिए और सपोर्ट करने के लिए चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए।